हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Jagvinder है। चलिए मैनेजिंग Switches के इस वीडियो में हम देखते हैं कि हम अपने Switches के जो, में जो Configuration है उसका Backup कैसे ले सकते हैं और Backup से कैसे रिस्टोर कर सकते हैं। तो इसके हम दो सिनेरियोज लेंगे। एक पहला सिनेरियो है कि हमने कुछ Configuration इस switch के ऊपर कर रखी है जिसका आईपी एड्रेस है 192.168.1.2 और एक मैंने टीएफटीपी सर्वर लगा रखा है जिसका आईपी एड्रेस है 192.168.1.10। इसमें कुछ Configuration हो रखी है और वो किसी कारण से Configuration हमसे मिसकॉन्फिगर्ड हो जाती है। तो आप उस केस में भी बड़े सिंपल वे में इस सर्वर ऊपर रखे हुए Backup से इस Configuration को वापस ला सकते हैं, रिस्टोर कर सकते हैं। और दूसरा सिनेरियो हम ये लेंगे कि मान लीजिए ये सर्वर, ये जो switch है आपका, ये बिल्कुल खराब हो जाए। एक्चुअली Cisco Switches बड़े रगिड से होते हैं या Cisco डिवाइसेस ही बड़ी रगिड से होती हैं और आसानी से खराब नहीं होती, लेकिन हम ऐसा सिनेरियो भी लेंगे और फिर वहां से भी हम रिस्टोर करके देखेंगे कि हमें उस केस में क्या-क्या Configuration करनी पड़ेगी। तो इस वीडियो में जो हमारा टास्क है वो ये है कि इस switch के ऊपर रखी हुई Configuration को ट्रांसफर करना है हमें इस सर्वर पे। तो मैं आपको दिखा दूं, अगर मैं सर्वर के ऊपर जाता हूं तो इसका आईपी एड्रेस है, प्लस अगर हम इसकी Configuration में जाते हैं तो यहाँ पे ये सर्वर Packet Tracer में एज अ टीएफटीपी सर्वर भी वर्क कर सकता है। तो टीएफटीपी को सिलेक्ट करता हूँ तो देखिए यहाँ पे कुछ फाइल्स पड़ी हुई हैं हमारे जो ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं, इनको भी हम अपग्रेड करने का मेथड भी देखेंगे। तो देखिए जो हम Backup लेंगे वो यहाँ पे हमारा आना चाहिए। इसको हम बंद करते हैं और अपने switch पे जाते हैं और switch पे जाके हम एक शो कमांड चलाते हैं, शो रनिंग। तो देखिए कुछ Configuration हो रखी है जिनमें से जैसे आईपी एड्रेस है वीलैन का और हमारे कुछ पासवर्ड्स वगैरह हमने लगा रखे हैं वीटीवाई मोड पे, तो वो सब कुछ हमारा चल रहा है। मान लीजिए इससे भी ज्यादा हमने Configuration कुछ कर रखी है, हमने और वीलैन्स भी क्रिएट कर रखी है। अब हम इसका Backup कैसे लेंगे? तो Backup लेने के लिए इसी तरीके से मैं आपको दिखाता हूँ शो स्टार्टअप कॉन्फ़िग। इस केस में कोई स्टार्टअप है ही नहीं क्योंकि हमने स्टार्टअप में भी इसको कॉपी नहीं मारा। तो पहले इसको अगर हम चाहें, अगर हम इस Configuration से सेटिस्फाई हैं और हम चाहते हैं कि हम इसको परमानेंट कर दें ताकि अगर ये switch किसी कारण से हमारा रीलोड हो जाए या पावर ऑफ हो जाए और उसके बाद ये जब रीलोड हो तो इसमें यही Configuration रहे जो हमने लगा रखी है। तो हम इसको रैम से एनवीरैम में ट्रांसफर करते हैं with command copy running configuration to startup configuration. तो हमसे कंफर्मेशन मांग रहा है और डेस्टिनेशन फाइल का नाम पूछ रहा है। अगर आप चेंज नहीं करना चाहते तो यस कर दीजिए। अब देखिए इतना होने के बाद मैंने इस switch को इतना तो प्रोटेक्ट कर लिया कि अगर ये पावर ऑफ हो जाए और दोबारा से रीलोड हो तब ये अपनी Configuration रिटेन कर ले, उसके बाद वही Configuration हो जो हमने कॉन्फ़िगर की थी। लेकिन किसी कारण से अगर मैं इसको मिसकॉन्फिगर कर लूं, मान लीजिए मैं एक छोटे सी आपको एग्जांपल लेता हूं, कुछ वीलैन्स हम गलत बना ले तो कैसे हम इस switch की Configuration को वापस ला सकते हैं। तो इसलिए इसके लिए मैं एक कमांड लिखता हूं Backup लेने के लिए, तो उसके लिए कॉपी और पहले सोर्स। तो अगर आप रनिंग स्टार्टअप, यहाँ पे तो दोनों सेम है, तो कोई भी सोर्स दे देंगे। मान लीजिए मैं लेता हूँ कि रनिंग Configuration, और ये कॉपी कहाँ हो जाए, तो देखिए यहाँ पे बहुत सारी ऑप्शंस हैं, जिनमें से एक है टीएफटीपी। तो मेरे को इसको एक सर्वर पे Backup लेना है जो कि टीएफटीपी का है, और एंटर प्रेस करता हूँ। तो देखिए मुझसे एड्रेस या नेम पूछ रहा है रिमोट होस्ट का, यानी कि उस टीएफटीपी सर्वर का। तो अगर आपने नेम रेजोल्यूशन के लिए डीएनएस लगा रखा है तो आप नाम भी डाल सकते हैं, लेकिन हम आईपी एड्रेस डालते हैं 192.168.1.10, जो कि हमारे इस टीएफटीपी सर्वर का एड्रेस है। और इतना होने के बाद एंटर प्रेस करते हैं तो देखिए मुझसे डेस्टिनेशन फाइल का नाम पूछ रहा है, जो कि है S W one C O N F G. तो यहाँ पे बहुत मिस्टेक होती है, कभी-कभी हम रिस्टोर करते हुए कॉन्फ़िग एफ आई जी लिखते हैं, क्योंकि आम ट्रेंड Configuration का एफ आई जी है, तो इसने सी ओ एन एफ जी या फिर जो आप खुद का अपना नाम रखना चाहते हैं फाइल का वो भी आप दे सकते हैं। तो हम डिफॉल्ट नेम लेते हैं और एंटर प्रेस करते हैं। तो ये कोशिश कर रहा है उस पर Configuration राइट करने की। तो देखिए कुछ सक्सेसेस आ रहे हैं, तो इसने राइट कर दिए information successfully on TFTP server. तो चलिए टीएफटीपी सर्वर पे जाके इसको चेक कर लेते हैं। टीएफटीपी सर्वर पे पहुंच गए और टीएफटी को प्रेस किया और यहाँ पे देखिए हमारी S W one hyphen C O N F G file आ गई है। अगर किसी के कारण से मेरा ये switch, मैं इसको मिसकॉन्फ़िगर कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल Configuration मोड में हम जाते हैं और यहाँ जाके इसका होस्ट नेम एक सिंपल सा चेंज करके देखते हैं। होस्ट नेम बदल देते हैं, मान लीजिए इसका होस्ट नेम कर देते हैं switch वन, और, और भी कुछ मिसकॉन्फ़िगरेशन हो गई जिसको कि हम चाहते हैं कि ये रिवर्ट बैक हो जाए उससे, और मैंने किसी कारण से किसी गलती से इसको स्टार्टअप में भी सेव कर दिया। तो हम Backup से कैसे रिस्टोर करेंगे, तो उसके लिए प्रोसेस बिल्कुल रिवर्स हो जाएगा। तो मेरे को इस बार कॉपी करना है, जहां से कॉपी करना है, पहले सोर्स देना है, तो कॉपी मेरे को करना है फ्रॉम टीएफटीपी सर्वर, और फिर मेरा डेस्टिनेशन जो इस बार है वो है मेरी स्टार्टअप फाइल या मेरी रनिंग Configuration. तो मैं इसको रनिंग में रनिंग में लेके आता हूँ, यानी कि अपनी रैम में लेके आता हूँ। तो उसके बाद एंटर प्रेस करता हूँ तो देखिए रिमोट होस्ट का मेरे से आईपी एड्रेस फिर से पूछ रहा है, जो कि है वन डॉट टेन। एंटर प्रेस करता हूँ और फाइल का नाम, तो देखिए यहाँ पे मैंने अभी अभी आपको बताया कि फाइल का नाम ये केस सेंसिटिव होता है, यानी कि यहाँ पे कैपिटल एस और स्मॉल एस में फर्क है। तो S V one config F I G नहीं है, केवल एफ जी है। तो अगर नाम गलत हो जाएगा तब भी ये वहां से कॉपी को, फाइल को कॉपी नहीं करेगा, क्योंकि उसको उस नाम की फाइल मिलेगी नहीं। और वेरी इंपॉर्टेंट कि ये केस सेंसिटिव है, कैपिटल एस और स्मॉल एस में यहाँ पे फर्क है। तो एंटर प्रेस करते हैं, डेस्टिनेशन फाइल का नाम पूछ रहा है, तो रनिंग में ही अगर लेके आना चाहते हैं तो इसी को रहने दीजिए, हम डिफॉल्ट्स रहने देते हैं और एंटर प्रेस करते हैं। अगर सब कुछ ठीक रहा तो ये कॉपी हो जाएगी। तो देखिए ये कॉपी हो गई है और आपका जो switch का नाम है वो देखिए दोबारा से एस डब्ल्यू वन आ गया है, जबकि हमने इसको रीनेम कर दिया था। यानी कि इसने जो हमारे Backup से हमारा डेटा था सर्वर का, जो उसका इंफॉर्मेशन थी, Configuration थी, वो सारी की सारी ये वापस ले आया। तो शो रनिंग करके भी देख लेते हैं, तो देखिए आपको वही Configuration है, वही एड्रेसेस हैं, प्लस हमारा पासवर्ड वगैरह हमने लगाए हुए थे वो हमें मिल गए हैं। तो इस वीडियो में हमने सीखा हमारे Switches के एक मैनेजमेंट टास्क के बारे में, जिसमें हमने Switches से अपनी Configuration का Backup लिया टीएफटीपी सर्वर पे, और फिर एक उसको मिसकॉन्फ़िगर किया या हमने नेम चेंज करके देखा और फिर हमने दोबारा से उसी Backup से रिस्टोर करने का मेथड भी सीखा ताकि हमें जरूरत पड़ने पे हमारा कुछ ज्यादा नुकसान ना हो। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for listening.